अस्पताल के डॉक्टरों से खून चढ़ाने के बाद मरीज को खून की कमी हो गई। सर्जरी के बाद उन्हें पता चला कि वह वास्तव में कैंसर से पीड़ित थे, जिसका उन्होंने शुरू में खुलासा नहीं किया था। प्रारंभ में उन्होंने कहा कि वह दूसरे चरण में थे। बाद में उन्होंने संकेत दिया कि वह चौथे चरण में पहुंच गए हैं और उन्हें कीमोथेरेपी की आवश्यकता है।
नेचर क्यूर में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ एक मरीज के रिश्तेदार है। चलिए उनसे विस्तार से पूछते हैं। नमस्ते सर, आपका नाम क्या है और मरीज का नाम क्या है?
मैडम, मेरा नाम रमा गोपाल है। मरीज मेरे पिता है, उसका नाम नरसिम्हुलु है। मैं कर्नूल जिले वेल्दुर्ती मंडल से हूँ।
क्या हुआ सर?
वह कोलोन कैंसर से पीड़ित है।
आपको कैसे पता चलेगा कि उन्हें कोलोन कैंसर है?
अस्पताल के डॉक्टरों से खून चढ़ाने के बाद मरीज को खून की कमी महसूस हुई। कई परीक्षण करने के बावजूद शुरुआत में अंतर्निहित समस्या का पता नहीं चला। बाद में मरीज आगे के परीक्षण के लिए हैदराबाद गया, जहां उन्हें ट्यूमर की उपस्थिति का पता चला। इस खबर से मरीज डर गए, जिससे वे घर लौट आए। हालांकि रक्त की कमी बनी रही। सर्जरी के बाद पता चला कि मरीज को कैंसर है, जिसका शुरुआत में खुलासा नहीं किया गया था। डॉक्टरों ने पहले तो सर्जरी के दौरान एक छोटा ट्यूमर निकालने के बाद कही, लेकिन बाद में बताया कि मरीज को अस्पताल में कैंसर है, जो 20 दिन पहले हुआ था। यूट्यूब पर वीडियो पर शोध करने के बाद उनको उनके इलाज के तरीके से असंतुष्ट होने के कारण हमने यहाँ आने का फैसला किया।
क्या आप पिछले नौ महीनों से स्थानीय अस्पतालों में इलाज करा रहे हैं?
जी मैडम।
उन्होंने क्या कहा?
उन्होंने कहा कि मरीज के शरीर में आयरन का स्तर कम हो जाता है, जिसके परिणाम रक्त का स्तर कम हो जाता है। उन्होंने सुझाव किया कि उन्हें अपना ब्लड काउंट बढ़ाने के लिए आयरन से भरपूर आहार लेना चाहिए।
अंत में क्या हुआ?
अंत में सर्जरी पूरी होने के बाद उन्होंने ट्यूमर को परीक्षण के लिए भेजा। प्रारंभ में उन्होंने कहा कि वह दूसरे चरण में थे, लेकिन बाद में उन्होंने संकेत दिया कि वह चौथे चरण में पहुंच गए हैं और उन्हें कीमोथेरेपी की आवश्यकता है। उन्होंने शुरुआत में शब्दों के एक सेट का इस्तेमाल किया, लेकिन बाद में उन्होंने अपना मूल्यांकन बदल दिया।
आपको इस अस्पताल के बारे में कैसे पता चला?
भगवान के आशीर्वाद से मुझे यूट्यूब के माध्यम से इस अस्पताल के बारे में पता चला। किसी ने भी मुझे इसके बारे में विशेष रूप से सूचित नहीं किया। शायद यह ईश्वर के मार्गदर्शन से था। मैंने कई मरीजों के वीडियो देखे। एक बार जब टांके हटा दिए गए और मरीज ने 20 दिन के भीतर निर्धारित दवा पूरी कर ली, तो मैंने यहाँ आने का फैसला किया।
आपके पिता क्या करते हैं?
वहाँ एक ड्राइवर है और एक किसान भी है।
आपके पिता की वर्तमान स्थिति कैसी है?
सर्जरी के बाद उनकी मौजूदा हालत काफ़ी कमज़ोर है। सर्जरी से पहले वहाँ गाड़ी चलाते से थे और ट्रिपल राइडिंग भी करते थे, लेकिन सर्जरी के बाद वहाँ कमज़ोर और डरपोक हो गए।
अब उसकी हालत कैसी है?
अब तो वहाँ कमज़ोर है मैडम, वहाँ खा सकते हैं, लेकिन अगर उसे घूमने फिरने की ज़रूरत है तो उन्हें किसी अन्य व्यक्ति के समर्थन की आवश्यकता होती है।
क्या इलाज बाहर चल रहा है?
नहीं मैडम, हम यहाँ इलाज कराने आए हैं।
कितने दिनों से उसे इलाज मिलना बंद हो गया है?
उनके डॉक्टर ने कीमोथेरेपी की सिफारिश की, लेकिन मुझे मरीज़ को कीमोथेरेपी देने की कोई दिलचस्पी नहीं, इसलिए हम बेहतर विकल्पों की उम्मीद में यहाँ आए हैं।
Punarjan Ayurveda hospital में आने का कारण क्या है?
मैंने बहुत सारे वीडियो देखे और ऐसा लगा जैसे हर कोई ठीक हो रहा है, इसलिए मैंने यहाँ आने का फैसला किया।
ठीक है सर, इस अस्पताल में आने के बाद क्या आपने किसी अन्य लोगों से इसके बारे में पूछताछ की?
नहीं मैडम, मैंने नहीं किया।